चलिए अब खबर में आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर Uttar Pradesh के Kanpur में नाबालिग बहनों को अश्लील फिल्म दिखाकर छेड़छाड़ करने के आरोप में ट्यूशन पढ़ाने वाले Maulana को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी की पहचान Maulana Aamir के रूप में हुई है। आरोपी है कि Maulana Aamir ट्यूशन देने के नाम पर मासूम लड़कियों को अश्लील वीडियो दिखाकर उनसे छेड़छाड़ करता था। मामला Kanpur के चमनगंज थाना क्षेत्र का है। जब Maulana Aamir की हरकतें बढ़ने लगी तो पीड़ित लड़कियों में से बड़ी बहन ने परिजनों को आपबीती सुना दी। इसके बाद परिजनों ने स्थानीय चमनगंज थाने में Maulana Aamir के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई और आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। तो आपको बता दें, Maulana द्वारा नाबालिग लड़कियों को अश्लील वीडियो दिखाने का एक मामला सामने आ रहा है और इस मामले को संज्ञान में लाने के लिए उस पीड़िता ने अपनी आवाज उठाई, जिसके बाद ये मामला संज्ञान में लेते हुए पुलिसकर्मी ने उस Maulana को गिरफ्तार भी किया है। और आपको बता दें, Maulana Aamir के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई थी बहन की तरफ से, जिसके बाद परिजनों ने भी उस मामले को उठाया और उसके बाद पुलिस थाने में जाकर शिकायत दर्ज की, जिसके बाद पुलिस ने तत्काल रूप से इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए गिरफ्तारी की है Maulana की। आपको बता दें, ये काफी समय से ये काम चल रहा था, जहां पर ये ट्यूशन टीचर ऐसी मासूम लड़कियों को अश्लील वीडियो दिखाता था ट्यूशन के बहाने और उसके बाद उन लड़कियों से छेड़छाड़ करता था, जिसके बाद कई ऐसे पीड़ित हैं जिन्होंने अभी तक अपनी आवाज नहीं उठाई थी, लेकिन उन पीड़ितों में से एक बड़ी बहन ने इस आवाज को उठाया और उसके बाद अपने माता-पिता को आपबीती बताई और इसके बाद पूरा मामला परिजनों ने पुलिस थाने में दर्ज करवाया और उसके बाद पुलिस अपने काम में लग गई। तो ये मामला यूपी से सामने आ रहा है, जहां पर नाबालिग बहनों के साथ छेड़छाड़ हुई है और इसके बाद नाबालिग बहनों ने अपने माता-पिता को आपबीती बताई, जिसके बाद माता-पिता ने पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए अब पुलिस में थाना पुलिस थाने में जाकर पूरा मामला दर्ज कराया, जिसके बाद पुलिस एक्शन मोड में आई और Maulana की गिरफ्तारी हुई है। आपको बता दें, चमनगंज थाने क्षेत्र का यह मामला बताया जा रहा है। यहाँ पर पुलिस एक्टिव मोड पर नजर आई है। इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ नेहा भी हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़ चुकी हैं। नेहा, एक मामला सामने आ रहा है जहां पर Maulana ट्यूशंस के दौरान लगातार लड़कियों को अश्लील वीडियो दिखाता था और उस अश्लील वीडियो के माध्यम से उनसे छेड़छाड़ भी करता था ट्यूशन पढ़ाने के माध्यम से। तो आपको बता दें, चमनगंज थाने में Maulana Aamir के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है और आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। ये मामला तब संज्ञान में आया जब इस मामले को उठाने में पीड़िता का सहयोग मिला और उसके बाद पुलिस ने इस मामले पर एक्शन लेते हुए Maulana को गिरफ्तार भी किया है। आपको बता दें, यूपी से मामला सामने आया। ट्यूशन देने पर ये अश्लील वीडियो दिखाया करता था और Maulana लगातार कई बच्चों को इस अश्लील वीडियो और छेड़छाड़ का पात्र बना चुका है। नाबालिग बहनों के साथ लगातार ऐसी छेड़छाड़ की घटनाएं सामने आई हैं। ट्यूशन देने के नाम पर वो लगातार उन बच्चियों को अश्लील वीडियो दिखाया करता था, उसके बाद उनसे छेड़छाड़ करता था, फिर उन्हें ब्लैकमेल भी करता था। तो इस खबर पर चर्चा के लिए नेहा भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। नेहा, दो बहनों के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया है, ये पूरा मामला है क्या?
गंज थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला है, जहां पर आमिर नाम का आरोपी Maulana जो है वो दो बच्चियों, नाबालिग बच्चियों को ट्यूशन पढ़ाता था और इसी दौरान जो है वो उन्हें अश्लील वीडियो दिखाता था और इसके साथ ही उनके साथ छेड़खानी करता था। उन दोनों बच्चियों को धमकी देता था कि अगर वो घर पर किसी भी तरह से घटना का जो जिक्र करेंगी तो वो उन्हें किसी भी तरह से ब्लैकमेल करता था, एक तरह से आप कह सकती हैं। जिसके बाद बड़ी बहन जो थी बच्ची की, उसने पूरी घटना की जानकारी परिजनों को दी और फिर इसके बाद परिजनों ने इस पूरी घटना की जानकारी पुलिस को दी और पुलिस ने इसके बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
बिल्कुल
लेकिन ये पहला ऐसा मामला नहीं है, क्योंकि देश भर से तमाम ऐसे मामले सामने आते हैं जहां पर Maulana इस तरह की हरकतें करते देखे जाते हैं, पकड़े जाते हैं। तमाम वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आते हैं। बीते दिनों बिहार से भी एक ऐसा ही मामला सामने आया था जहां पर मुहर्रम के जुलूस के वाले दिन जो है एक Maulana ने इस तरह की हरकत की थी, जिसके बाद उस पर कार्रवाई हुई थी। निशी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया नेहा तमाम जानकारी के लिए। तो फिलहाल मेरे साथ बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहेगा News Watch India। नमस्कार।